आज डूबते हुए सूर्य को अर्घ दिया गया और प्रसाद अर्पित किया गया। कल सुबह उगते हुए सूर्य को अर्घ देने के बाद व्रत का समापन होगा। छठ इकलौता ऐसा पर्व है जहां अस्त होते सूर्य को जल देने की परंपरा है। छठ पूजा का तीसरा दिन सबसे महत्वपूर्ण माना जाता है। इस दिन डूबते हुए सूर्य को अर्घ दिया गया। इसे संध्या अर्घ या पहला अर्घ के नाम से जानते हैं। इसे लेकर शहर से लेकर गांव तक के नदी तालाब के किनारे इकट्ठे होकर सामूहिक रूप से सिर में ये सूप रखकर पानी के अंदर जाते हैं और भगवान सूर्य का नाम लेते हुए उन्हें अर्घ दिया जाता है। दंडवत करते हुए कई छठ व्रत घाटों पर पहुंचे और भगवान भास्कर को संध्या अलग अर्पित किया, जिसमें कि शहर के अखाड़ा घाट, आश्रम घाट, सीढ़ी घाट, चंदवारा घाट और सभी घाट पर आस्था का जनसैलाब उमड़ा पड़ा। इस दौरान भक्त में भी खास उत्साह देखने को मिला। वहीं सभी घाटों की सुरक्षा को लेकर एसडीआरएफ की टीम भी अलर्ट मोड पर रही और शहर की सभी प्रमुख घाटों पर लगातार पेट्रोलिंग करती हुई दिखाई दी, ताकि किसी भी तरह का कोई हादसा नहीं हो। शहर के अखाड़ा घाट और चंदवारा घाट, आश्रम घाट और सीढ़ी घाट पर भी एसडीआरएफ की टीम लगातार पेट्रोलिंग करती हुई दिखाई दी। प्रशासन की ओर से जिला कंट्रोल रूम बनाया गया था और पुलिस का भी घाटों पर भी नियंत्रण को लेकर जवानों की प्रतिनियुक्ति की गई। लोक आस्था के महापर्व छठ के आज तीसरे दिन डूबते हुए सूरज को अर्घ दी जा रही है और इस दौरान हजारों की संख्या में श्रद्धालु घाटों पर उमड़े हैं।